पिछले दो हफ्ते से बिहार में जो राजनितिक ड्रामा चल रहा था हाई वोल्टेज का वो अब लगभग लगभग खत्म हो चुका है तो सोचा कि आपको याद दिलाया जाए बिहार की राजनिती में बनते बिगरते सरकार के ऐसे ही कुछ और राजनितिक ड्रामों के बारे में जिसे आप सायद भूल चुके हैं या फिर मीडिया ने सायद आपको याद दिलाया ही नहीं है बिहार के राजनितिक इतिहास के इन ड्रामों में से आपको एक ड्रामा ऐसा भी मिल जाएगा जिसने राज जिपाल से इस्तिफा पत्र तक ले लिया था और राश्टपती तक से इस्तिफे का परस्ताव पेस किया जा चुका था एक ड्रामा इसी बिहार में आपको ऐसा भी मिल जाएगा जिसमें सिर्फ बिहार की सरकार नहीं गई थी बलकि एक साथ एक बार में नौ राज्यों की सरकार गिर गई थी और वो भी तब हुआ था जब बिहार के ततकालिन मुख्यमंत्री के पास बहुमत से कहीं ज़्यादा विधायक थे, उनकी पार्टी पूरी बहुमत में थी Float Test के नाम पर एक ड्रामा आपको बिहार के अंदर ऐसा भी मिल जाएगा जब मुख्यमंत्री जी के पास अपने समर्थन में दो-चार विधायक भी नहीं थे लेकिन उसके बावजूद उस मुख्यमंत्री जी को लगभग 14 दिन का समय दे दिया गया था बिहार बिधान सवा में अपना बहुमत सिद्ध करने के लिए आज News Hunters पर ऐसे ही पांच राजनितिक ड्रामों की बात होगी जो Floatist के नाम पे हुआ था इसी बिहार के अंदर बहुत पहले हो चुका है तो सुरू करते हैं इसी ड्रामे से जो आज ही खत्म हुआ है कुछी घंटे पहले खत्म हुआ है अब चुकी इस ड्रामे की खबर ताजा है इसलिए इसके बारे में आप लोग सब लगभग लगभग जानते हैं होना जाना तो कुछ नहीं था लेकिन चुकी पार्टियों को खबर में बने रहना था और खबर खोनों को खबर की भूग थी इसलिए एक के बार एक फैलाए जाते रहे क्रयास के उपर क्यास लगाए गए पोलिटिकल पंडितों के द्वारा और आप फोन और टीवी से चिपके रहे लेकिन हम आपको कहीं नहीं चिपकाएंगे क्योंकि हम न्यूज हंटर कहीं किसी को चिपकाने में विश्वास नहीं करता इसलिए सीधे आपको लेके चलते हैं आठ फरवरी 2015 को जब जीतन राम माजी जी देश के परधान मंतरी ननेंदर मोधी जी से मिलने के लिए दिली गए थे उसके एक दिन पहले यानि कि 7 फरवरी 2015 को माजी जी ने बिहार के राजपाल के सामने बिहार विधान सभा को भंग करने की पेशकस की थी लेकिन जब मंत्राले में मंत्री मंडल में उसके उपर वोटिंग हुआ तो मांजी जी के पक्स में मात्र साथ मंत्री आये और विपक्स में 22 मंत्रियों ने वोट किया इसके बाद वो संभव था नहीं तो अगले दिन यानि की 8 फरवरी को वो दिल्ली चले गए लेकिन 8 फरवरी को ही जेडी यू के जो 111 विधायक थे उसमें सा 97 विधायकों ने बैठक किया और उस बैठक में सर्व सम्मत्ती से नितिश कुमार जी को अपना नेता चुन लिया और मांजी जी से ये भी आगरा किया कि आप त्यागपत्र दे दिजिए मुख मंत्री पद से लेकिन मांजी जी तो मानने वाले नहीं थे वो सारजुनिक तोर पर उन्होंने साफ साफ इंकार कर दिया कि वो किसी भी कीमत पर मुख मंत्री के पद से त्यागपत्र नहीं दें हैं कि वो हमारे प्रधान मंत्री से help मांगे गए थे कि आप BJP के साथ मिल करके सरकार बनाईए वहां पर जडियों को तोड़िये बाकी पार्टियों को तोड़िये और मिल करके वहां पर सरकार बनाएंगे लेकिन चुकि BJP को मालूम था कि उसके उस समय सिर्फ 87 विधायक थे और मांजी जी जो दावा कर रहे थे कि 10 से 15 विधायक उनके पास है अगर उसको भी जोड़ दे तो बिहार विधान सभा में जो जरूरी 122 चाहिए होता है विधायकों के संक्या वो साबित करना लगभग लगभग BGP के लिए असंभव था लेकि इस तरह से 2024 में सरकार गिरने के बाद लालू यादब और तेजस्वी यादब के खिलाब ताबर तोड़ चापे मारे गए थे मारे गए हैं उसी तरह से 2015 में उस समय विधान सभा के सभापती उदय नेरान चोधरी के खिलाब CBI का एक पुराना केस खोल दिया गया जो BGP की पुरानी आदत है केस खोलने की इसके बाद फिर बिहार के राजपाल केसरी नात्तिरपाठी ने मांजी जी को बहुमत सावित करने के लिए दो हपते का समय भी दे दिया और दो हपता बहुत बड़ा समय होता है जिसका नितिश कुमार ने विरोध भी किया उन्होंने बोला कि साल 2000 में जब वो पहली बार बिहार के मुख्यमंत्री बने थे तब उन्हें 7 मात्र दिनों का समय दिया गया था अपना बहुमत सावित करने के लिए तो फिर मांजी जी को 14 दिन का समय क्यों दिया गया है बहुमत सावित करने के लिए लेकिन जिस पार्टी मतलब कि मांज इस विधायकों को प्लेन में बिठा करके राष्टपती से मिल्ली के लिए गए कि देखिये किस तरह से बिहार में लोकतंत्र की हत्या हो रही है और इस पूरे मुहीम में लालू यादव से लेकर के मुलायम सिंग और कॉंग्रेस तक नितिश कुमार के समर्थन में थे खड़े रहे वहाँ पे नितिश कुमार ने भाजपा पर जे डियू के विधायकों को खरिदने का होर्स ट्रेडिंग करने का आरोप भी लगाया लेकिन अंदता जितन राम मांझे जी ने फ्लोट टेस्ट होने से थोड़े से पहले 20 फरवरी को मुख्यमंतरी के पद्चे त्याग प जब बिहार विधान सभा का चुनाव हुआ था साल 2005 फरवरी में लेकिन उस चुनाव में किसी भी पार्टी को सरकार बनाने का मौका दिये वेगर पहले तो बिहार में राष्टपती सासन लगा दिया गया और फिर उसके बाद फिर विहार विधान सभा को भंग कर दिया गय लेकिन आखिर क्यूं? क्यूंकि जो परिनाम आया था 2005 के रिजल्ट का वुस में छुपा हुआ था क्यूं राम बिलास पासवान इतने इंपोर्टेंट हो गये थे 243 बिहार विधान सभा के चुनाव में सबसे बड़ी पार्टी रार जेडी बन करके उबरी थी जिने 75 सीट पे जीत मिली थी दूसरी सबसे बड़ी पार्टी थी जेडी उजी ने 55 पर मिली थी बीजेपी को 37 और राम विलास पासवान को 34 सबसे बड़ी पार्टी 29 सीटों के उपर जीत मिली थी इसके अलावा कॉंग्रेस को 10 मिला था, ML को 7, CPM को 3, CPI को 1, NCP को भी 3 मिला था और SP को 4 सिट मिला था और 17 निर्दलिये थे अब इस गनित को अगर सही से जोड़ घटा गुना करके देखेंगे तो आपको ये समझ में आएगा कि राम मिलास पासवान के बिना कोई भी पार्टी सरकार वहां बना ही नहीं सकती थी सबसे बड़ी पार्टी होने के नाते RGD को बिलावा बिलना चाहिए था सरकार बनाने के लिए लेकिन राम मिलास पासवान किसी भी कीमत पर RGD के नेता लालू यादब के साथ सरकार बनाने को तयार नहीं थे पहले तो सभी निर्दलिये विधायक लालो एदब के सासा आते नहीं और बिना राम मिलास पासवान के साथ लिए सभी गैर NDA पार्टी के विधायकों के साथ सभी निर्दलिये को भी एक कर दिया जाता तब भी उनके पास 119 विधायक ही हो रहे थे और बहुमत के लिए चाहिए था 122 विधायक दूसरी तरफ सबसे बड़ी पार्टी जेडियू को अगर बुलावाद दिया जाता सरकार बनाने के लिए तो राम विलास समर्थन देने के लिए तैयार थे लेकिन भाजपा के साथ जाने के लिए तैयार किसी भी कीमत पर राम विलास पासवान नहीं थे राम विलास पासवान का साफ कहना था कि न तो वो किसी भ्रस्ट आरजेडी लालुयादब के साथ जाएंगे और नहीं वो समपरदाइक भाजपा के साथ जाएंगे वो चाहते थे कि JDU, LJP, सभी वामदल, कॉंग्रेस और सभी अन गैर संपरदाइक पार्टियां जो independent आये हैं, वो सब मिल करके सरकार बनाएं, हलाकि इन सब को जोड देंगे तो 131 होता है, लेकिन सभी independent को एक साथ लेना, सारी पार्टियों को एक लेना, यह संभव था नहीं ना कॉंग्रेस लालू को छोड़ना चाहते थी, और नहीं लेफ्ट पार्टियां या SP या NCP लालू को छोड़ना चाहते थी इस कंडिशन में, इसलिए 1 मार्च 2005 को 10 जन्पत रोत पे फिर से मीटिंग हुआ, इस बार सुनिया गांधी और लालू यादब के बीच में, इस निर्दलिये जितने भी विधायक बचे हुए थे, उसे तोड़ने का परियाज करेगी, और सरकार बना भी सकती है, अन्तिता 7 मार्च 2005 को बिहार में राष्टपती सासन लगा दिया गया, बिना किसी पार्टी को बहुमत साबित करने का मौका दिया भियकर, ना तो RJD को मौक परिशन में थी नहीं कि LGP का सपोर्ट ले पाए, LGP साप साप मना कर रही थी, लेकिन ड्रामा खत्म अभी नहीं हुआ था, ड्रामा अभी तो सुरू हुआ था, भाजपा अपने ऑपरेशन लोटस में जुट गई थी, दो दिन के भीतर भाजपा LGP के कुछ विधायकों को तोड़ने में, दो महिने के भीतर भाजपा LGP के कुछ विधायकों को तोड़ने में काम्याब हो गई, और LGP के विधायकों को तोड़ने का ये खेल चल रहा था जारखंड में, जारखंड में इसलिए क्योंकि जारखंड में ही ज्यादतर BJP के विधायक वहां से जीते थे, ललन सिंग इसमें मुक्र भूमी का निभा रहे थे क्योंकि तोड़ने में माहिर आदमी है वो दिल्ली में फिर हल चल बढ़ी 21 मई 2005 को 10 जन्पत रोड पर बैठक होई और वो भी रात के 11 बज़े राज के लगवग डेड़ बज़े रूस की राजधानी मासको के होटल कैपेंसिकी में सोय भारत के राश्टपती अब्दुल कलाम आजाद के रूम में फोन बजा फोन इंपोर्टेंट था दिल्ली से एक अर्जेंट फैक्स आया था जिस पर राश्टपती सासन का राश्टपती का हस्ताक्षर चहिए था राश्टपती को बताया गया कि बिहार में समयधानिक संकट उत्पन होनी की इस्तिती हो गई है इसलिए या काम रातो रात किया जा रहा है एक गैर राजनितिक राश्टपती अब्दुलकलाम आजाद इसके पीछे की राजनिती को उस समय समझ नहीं पाये रात में और उन्हें ने उस कागज़ पर उस समय दस्तकत कर दिया वो कागज था बिहार विधान सभा को भंग करने का आदेश राश्टपती की तरब से जिस पर राश्टपती ने हस्ताचर कर दिया अगले दिन यानिकी 22 तारीकी सुबह को राश्टपती के आदेश को राजपाल को भेजा गया और राजपाल ने हस्ताचर कर दिया और 23 मई को अधिसुचना जारी कर दी गई, 23 मई 1905 को बिहार में विधान सभा को भंग करनी की अधिसुचना को जारी कर दिया गया इस तरह से एक निर्वाचित विधान सभा की बिना एक भी बैठक किये बगएर, बिना विधायकों की कोई राई लिये बगएर उसे भंग कर दिया गया था, ये असंवेधानिक था जब बिना किसी पार्टी को बहुमत साबित करने का मौका दिये बगैर साथ मार्च को बिहार में राष्टपती सासन लगाया गया था तो वो भी असमवेधानिक ही था और अब दो महिने के बाद, दो महिने के भीतर, फिर दुबारा से बिहार में समयधान की धज्जियां उड़ाई गई थी एंडिये ने सर्वोच नयाले का दरवाजा खट-खट आया भाजपा विधायक, रामेश्वर परसाद, जेडियू विधायक, रामपरवेश राय, लजीपी विधायक, अनिल कुमार और निर्धलिये विधायक किसूर कुमार ये लोग साथ मिल करके सर्वोच नयाले में गए और याजिका दायर किया सुनवाई चली भी सर्वोच नयाले के अंदर और सर्वोच नयाले ने 29 सितंबर को अपना फैसला सुनाने का घोसना किया कि 29 सितंबर को वो फैसला सुनाएंगे लेकिन सबको अंदाजा लग जुका था कि सर्वोच नयाले इस मामले में केन सरकार से लेकर के राजिपाल और यहां तक की राष्टपती को भी कटगरे में खड़ा करने वाली थी इसलिए चुनाव आयोग ने तीन सितंबर को ही बिहार में विधान सभा चुनाव करवाने की घोशना कर दी यानि कि 27 सितंबर को फैसला आने वाला था सुप्रीम कोट का और 3 सितंबर को ही क इन सरकार ने चुनाव आयोग ने घोशना कर दिया कि बिहार में अगले महीने चुनाव होगा बिधान सभा का। बिहार में चुनाव हुआ भी और इस बार नितिश कुमार और अंडिय को पून बहुमत मिला और उनकी सरकार भी बन गई, मुख्यमंत्री भी बने नितिश का फैसला भी आया और वो फैसला भी नितिस कुमार और एंडिये के पक्ष में ही आया अब सर्वोच नियाले के फैसले की आड़ में नितिस कुमार बिहार के राजपाल बूटा सिंग पर इस्तिफा देने का दवाब बनाने नगे बूटा सिंग ने भी तब तक इस्तिफा दे और 26 जन्वरी को बिहार के राजिपाल बूटा सिंग ने सलामी दी 26 जन्वरी की गंतंतर दिवस की और इस्तिफा दे दिया उधर दूसरी तरफ देश के राष्टपती भी सर्वोच न्याले के इस फैसले के बाद खुद को दोसी मान रहे थे राष्टपती के पद से इस्तिफा देना चाह रहे थे याद रखे वो 21 मही की रात जब तीन देशों की यात्रा पर गए राष्टपती अब्दुलकलाम आजाद को रात में जगा कर उनसे बिहार विधान सभा को भंग करने के आदेश पत्र पर हस्ताचर करवाया गया था धोके से ही सही अंजाने से ही सही लेकिन राष्टपती अब्दुलकलाम आजाद के हाथों एक गैर सम्विधानी काम हो गया था और वो इसके लिए खुद को दोसी मान रहे थे जिम्मेदार मान रहे थे और इसी एवज में वो राष्टपती पद से इस्तिफा देना चाहते थे जब यह ख़बर फैली पूरे देश में कि राष्टपती अब्दुलकलाम आजाद बिहार के मुद्दे पर इस्तिफा देना चाहते हैं तो नितिस कुमार से लेकर के सोनिया गांधी और भाजपा से लेकर कॉंग्रेस सब एक हो गए और एक सुर में सभी ने किसी भी तरह से राष्टपती कलाम को इस्तिफा नहीं देने से मनाया वरना आजाद हिंदुस्तान में यह पहला राष्टपती इस्तिफा होता जो इस्तिफा दे दिये होते यह घटना का जिक्र आपको राश्टपती जी अब्दुल कलाम आजाद जी के जीवनी Wings of Fire किताब में मिल जाएगी और उसके साथ साथ एक और किताब है चिंता चंदरचूर की Cases That India Forgot उसमें भी यह घटना की जानकारी आपको मिल जाएगी ऐसे थे कलाम और एक केस ऐसा भी हुआ था जब अपनी पसंद का राश्टपती चुनने के लिए एक सरकार ने नौ राज्यों की विधान सवाओं को भंग कर दिया था और वहां राश्टपती सासन लगा दिया था बिहार भी नौ राज्यों में से एक राज्य था ये है न्यूज हंटर्स के आज का बिहारी राजनितिक ड्रामा का नंबर चार 17 फरवरी 1980 1977 के चुनाव में पून बहुमत से बनी जनता पार्टी की सरकार बिहार में पूरे विश्वास के साथ चल रही थी जनता पार्टी में तूट थी और वो उसी तूट के कारण करपुरी ठाकुर जी को हटा करके राम सुन्दर दाज जी को मुख्यमंत्री बनाया गया था 1989 में लेकिन जनता पार्टी के पास पून बहुमत होने के बावजूद 30 एपरल 1980 को बिहार विधान सभा को भंग कर दिया गया और बिहार में राष्टपति सासन लगा दिया गया लेकिन सिर्फ बिहार में ये नहीं हुआ था बिहार के साथ साथ आठ और भी राजित थे जहां पे ये हुआ था यानि कि टोटल नौ राजियों में एक साथ एक बार में बहुमत की सरकार को एक जटके में गिरा दिया गया था कॉंग्रेस की इंद्रा सरकार के द्वारा इन नौ राज्यों में से बिहार के अलावा मद्धिपर्देश, राजस्थान, पंजाब, उत्तरपर्देश, वेस्ट बेंगॉल, हरियाना, हिमाचल पर्देश और उडिशा सामिल था यह खबर New York Times तक अमेरिका के New York Times तक पी छपी थी, दरसल हुआ ये था कि 1980 के चुनाव में कॉंग्रेस की जीत हुई थी, जन्ता पार्टी की हार हुई थी और इंद्रा गांधी फिर से परधान मंत्री बने थी, 14 जर्वरी 1980 को इंद्रा गांधी परधान मंत्री के पद पर को न सिर्फ बिहार, बलकि बिहार के साथ 8 और अन गैर कंगरिसी राजर सरकारों को रद्द करके वहां पर राष्टपती सासन लगा दिया गया था, इंद्रा सरकार के द्वारा. सरकार गिराने का आधिकारी कारण ये दिया गया कि चुकि इन राजियों में लौट खराब हो चुका है और जन्ता का सरकार पर से विश्वास उठ चुका है इसलिए इन राजियों में दुबारा चुनाव होना जरूरी है हलाकि इंद्रा सरकार के इस कदम को उस समय बदले की भावना के रूप में भी देखा गया था क्योंकि साल 1977 में जब लोकसभा चुनाओं में कॉंग्रेस की हार हुई थी और जन्ता पार्टी की जीत हुई थी तब 24 मार्च 1977 को जन्ता पार्टी की तरफ से मुरार्जी देशाई ने परधान मंतरी पद का सपत लिया था और ठीक एक महिने के बाद 30 एपरल 1977 को मुरार्जी देशाई ने कॉंग्रेस सासित देश के नौ राज्यों की सरकार को भंग कर दिया था तो ये एक तरह का 1980 में इंद्रा गांधी का बदला था ऐसा कहा जाता है इसलिए तीन सालों के बाद जब इंद्रा गांधी लोक सभा चुनाओ जीती तो दुबारा सत्ता में आई और परधान मंतरी बनी तो इंद्रा गांधी ने भी बदला लिया और गयर कॉंग्रेसी सासित नौ परधेशों में विधान सभा को भंग करके वहाँ पर राष्टपती सासन लगा दिया गया हलाकि 1977 में मुरारजी देशाई ने जब नौ कॉंग्रेस सासित परधेशों की सरकार गिराई थी तब उसके मुकिता दो कारण थे एक तो ये था कि आपातकाल के दोरान इंद्रा गांधी ने संविधान में परिवर्तन करके लोक सभा और विधान सभा का कारेकाल पांच साल से बढ़ा करके छे साल कर दिया था आज भी पांची साल है लेकिन उस समय इंद्रा गांधी ने छे साल कर दिया था इसलिए जब आपात काल के बाद जन्ता पार्टी की सरकार बनी तो जन्ता पार्टी की सरकार ने आपात काल के दोरान सरकार के दोरा लिये गए सभी फैसलों को खत्म कर दिया था और जो भी फैसला उसमें लिया गया था इसके तहट देश में फिर से लोक सभा और विधान सभा का कारिकाल 6 साल से घटा करके 5 सल कर दिया था जैसा कि 1952 से ही चल रहा था चुकि बिहार, MP, UP, राजस्थान, पंजाब, वेस्ट बेंगौल, हर्याना और हिमाचल परदेश में आखरी चुनाव 1972 में हुआ था तो इसलिए अब उन राज्यों में सरकार 5 साल पूरा हो चुका था, 72 से 57 सल इसलिए इन राज्यों में दुबारा चुनाव करवाना तो तार्किक लगा लेकिन मुरार जी दिसाई ने इन राज्यों के लावा UP और उरिसा में भी दुबारा चुनाव करवाने का घोजना कर जहां पर आखरी विधान सभा चुनाव हुआ था, 1974 में एमर्जेंसी से जस्ट पहले और इन दोनों का कारेकाल 1989 तक खत्म हो रहा था, इस तरह से इन दोनों राज्यों में जनता पार्टी द्वारा दोबारा चुनाव करवाने का फैसला असमेधानिक था, गैर लोग तांत तक तामिलाडू, कस्मीर और नागलेंड को छोड़ करके हिंदुस्तान की बाकी किसी भी राज्य में, लगभग 22 राज्यों में, सारे 22 राज्यों में कॉंग्रिस की सरकार थी, और इसके कारण राज्य सभा में कॉंग्रिस का बहुमत था, तो लोग सभा में जनता पार्ट का चुनाव भी होना था 1977 में और राष्टपती चुनाव में जनता पार्टी अपने किसी व्यक्ति को राष्टपती बनाना चाहती थी और वो तभी बन पाते जब कुछ राज्यों में जनता पार्टी की भी सरकार होती क्योंकि विधायक भी उसमें राष्टपती के चुनाव में वोट करते हैं, सारे लोग वोट करते हैं, इसलिए नौ राज्यों की विधान सभा को भंग करके वहाँ पर दुबारा चुनाव करवाया गया, लेकिन इसके बावजुद राश्टपती चुनाव में कॉंग्रिस की ही जीत हुई थी और जनता पाटी की हार होई थी, ये था बिहार का राजनितिक ड्रामा नंबर चार और अब बारी है बिहार के आखरी ड्रामा की नंबर पांच पर, साल था 2000, जार्खन अभी बिहार से अलग नहीं हुआ था, लेकिन इस ड्रामे के बाद जार्खन विहार से अलग हो जाएगा, इसी ड्रामे के कारण संभवत है, साल 2000 में विहार विधान सभा चुना हुआ था, बहमत ना तो लालू यादब को मिला था, उनकी पार्टी को मिला था, ना उनके गडबंधन को मिला लेकिन 324 सीटों वाले बिहार विधान सभा में 124 सीट जीतने वाली RGD सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उबरी थी, लेकिन राजपाल ने सरकार बनाने का नियोता RGD को न दे करके 67 सीट जीतने वाली भाजपा और 34 सीट जीतने वाले नितिस कुमार को दे दिया, क्य 29 में से जो जारखन के विधायक थे, उनके 8 कॉंग्रिस की विधायकों तोड़ने का पूरा परियास किया था, लेकिन सिवान के सांसत चहाबुदिन सभी कॉंग्रिस विधायकों को पटना के होटल असोका में नजर बंद किये हुए थे, और उसके साथ-साथ वो UPA के, यान में सरकार बनाने का अपना जो पेश का सहवो कर दिया, RJD के पास पहले से 169 विधायक थे, और 4 अनिर्दलिये विधायकों का समर्थर मिला करके उनकी सरकार बन गई, इस घटना के बाद, RJD में सहाबोदिन का कद बहुत उचा हो गया था, लेकिन इस घटना में बिहार और जारखन के विभाजन की तकदीर भी लिख दी थी, जब NDA समझ चुकी थी कि बिहार में अगर लालू का किला तोड़ना है, तो जारखन को अलग करना होगा, क्योंकि इस चुनाव में, यानि कि 2000 जो बिहार विधान सभा का शुना हुआ था, उसमें उत्तर बिहार के ज्यादा तर सीटों पर NDA की जीत हुई थी, साल 1996 से लेकर के 1999 के तीनों लोग सभा चुनाव में ज्यादा तर दचिन बिहार के लोग सभा सीटों पर NDA की जीत हुए थी, इसलिए समार्ट 2000 में बिहार में रावणी देवी की सरकार बनने के 6 महीने के भीतर 15 नवंबर 2000 को ज और विधायकों की खरीद फरोक्त और नजरबंदी के बीच सिर्फ सरकार नहीं बदलती है, बलकि जारखन जैसे नए राज भी बन जाते हैं, उनका जन्म हो जाता है, और इस तरह के फ्लोट टेस्ट के पीछे राश्टपती का चुनाव भी होता है, राश्टपती का इस्त पीफा भी हो सकता है, सर्वोचिनैले की फटकार भी लगती है, और सम्विधान का सवाल भी उड़ता है, इसलिए कहते हैं, बने रहिए, न्यूज हंटर्स के साथ, नमस्कार